हेलो गाइस, तो again welcome you all to the next lecture of C language. Last lecture तक जो हमने पढ़ा था वो था कॉन्सेप्ट ऑफ data type, जो हम लोग बात कर रहे थे, और अभी खत्म नहीं हुए है ना। Data types अभी हमारा कंटिन्यूशन में टॉपिक चलेगा, लेकिन उसके पहले बीच में एक बार मैं थोड़े से एक टॉपिक को चेंज कर रहा हूं यहाँ पे, लेकिन उस चेंज के लिए, है ना, वो चेंज क्यों किया, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तो उस चेंज को समझने के लिए रूल नंबर वन फॉलो कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर लीजिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन बटन पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है, ताकि मैक्सिमम लोगों तक हमारा ये वीडियो पहुंचे। ओके, चलिए, तो अब बात करते हैं यहाँ पे rules for declare and identifiers. तो आपको याद है मैंने आपको कहा था identifiers क्या होते हैं, इफ यू रिमेंबर, है ना। आइडेंटिफायर मतलब जो आपके डेटा को मेमोरी में आइडेंटिफाई कर रहे हैं, that is called an identifier. मतलब name, this are the name, name of variable, name of array. अभी तो नो डाउट हमने variable ही पढ़ा है, लेकिन जब भी आप program में किसी variable को डिक्लेयर करते हैं तो याद है मैंने आपको बोला था this variable is actually an identifier. ये variable हो सकता है, ये कांस्टेंट भी हो सकता है, पढ़ेंगे अभी हम कांस्टेंट क्या होता है, ठीक। तो किसी भी variable का नाम या कांस्टेंट का नाम, या अभी जब हम अरे डिक्लेयर करेंगे तो अरे का नाम, ठीक, ये सब क्या कहलाते हैं, identifier. The name of structure, the name of function. तो जब हम identifier को अपने program में यूज करते हैं तो ध्यान से सुनना बच्चे, identifier को डिक्लेयर करने के भी कुछ रूल्स हैं। मतलब कि identifier का नाम जब आप रख रहे हो तो नाम को नाम रखने के भी कुछ रूल्स हैं, कुछ नियम हैं, and you have to follow that rules at the time of declaring it, है ना। और अभी ये रूल्स हमारे लिए अप्लीकेबल होंगे variable पे, क्योंकि अभी हमने आइडेंटिफायर फॉर्म में केवल variable ही तो पढ़े हैं ना। समझ में आई बात? लास्ट लेक्चर में आपको बता रहा था मैं कि लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने, याद है, इंट data type डिक्लेयर कर लिया, फ्लोट data type के बारे में बात कर लिया। तो क्वेश्चन आता है सर बीच में आप ये रूल्स फॉर डिक्लेयरिंग आइडेंटिफायर का टॉपिक क्यों लेके आए हैं? इसलिए बच्चे, क्योंकि अब इसके बाद हमें variable ही तो डिक्लेयर करना है। तो सपोज करो अगर आपने एक variable डिक्लेयर किया रोल नंबर के नाम से, सपोज आपने एक variable डिक्लेयर किया फ्लोट परसेंटेज के नाम से, P E R C E N T A G E, तो क्वेश्चन ये है, या मैंने एक variable डिक्लेयर किया <clears throat> वन टू थ्री के नाम से, तो क्वेश्चन ये है सर सब ये वैलिड है क्या? मतलब variable के नाम कितनी लेंथ के हो सकते हैं, क्या नंबर variable हो सकता है क्या? तो we have to at least know that कि what are the rules we need to follow at the time of declaring it. तो जो अभी हम variable पे लिए रूल पढ़ रहे हैं वो सब पे एप्लीकेबल है, वो अरे पे भी एप्लीकेबल होगा, वो स्ट्रक्चर पर भी एप्लीकेबल होगा, वो <clears throat> फंक्शन पर भी एप्लीकेबल होगा। इसलिए क्योंकि सभी आइडेंटिफायर है ना बेटा, आइडेंटिफायर। और हम क्या बात कर रहे हैं, rules for declaring an identifier. तो चलिए वन बाय वन हम बात करते हैं कि जब हम C में variable डिक्लेयर करेंगे, ठीक, तो क्या रूल्स हमें फॉलो करना पड़ेंगे, ठीक।
और ये सब पे एप्लीकेबल होंगे, इसलिए एक बार इसको ध्यान से समझ लेना। ओके, सबसे पहला रूल है first letter must be alphabet, first letter must be alphabet. और एक बार यहाँ आपने अगर इनको समझ लिया ना तो फ्यूचर लैंग्वेजेस में थोड़े बहुत चेंजेस होंगे, ज़्यादा चेंजेस नहीं होते हैं। जैसे पाइथन में फर्स्ट लेटर में भी अल्फाबेट और अंडरस्कोर, जावा में हम बोलते हैं फर्स्ट लेटर में भी अल्फाबेट और डॉलर साइन। तो यहाँ पर हम क्या बोलते हैं, first letter must be alphabet. मतलब यदि मैंने एक variable को डिक्लेयर किया है और अगर मैं इसको ऐसे डिक्लेयर करता हूँ इंटीजर ए वन, ठीक है, और एक variable मैंने डिक्लेयर किया इंटीजर सपोज वन ए, तो वैलिड कौन सा है, this is the valid but this one is not, क्योंकि फर्स्ट लेटर का अल्फाबेट होना कंपलसरी है, अल्फाबेट के अलावा ये कोई दूसरा लेटर नहीं हो सकता। First letter must be alphabet. आई, आई बात समझ में? अल्फाबेट मतलब ए बी सी डी, ठीक, ये अल्फाबेट हो सकते हैं, वो कैपिटल या स्मॉल किसी में भी हो सकते हैं, लेकिन ये ध्यान रखना सी केस सेंसिटिव लैंग्वेज है। मतलब केस सेंसिटिव का मतलब है there is a difference between data and data, है ना। जब लैंग्वेज अपर और लोअर केस में डिफरेंशिएट करती है तो उसको केस सेंसिटिव लैंग्वेज बोलते हैं। तो C is a case sensitive language, C case sensitive language है। ओके, तो यदि आप एक variable को डिक्लेयर कर रहे हैं स्मॉल ए वन के नाम से, तो इसको यूज भी आपको स्मॉल ए वन के नाम से ही करना है। <clears throat> ठीक है, यदि आपने स्मॉल डिक्लेयर किया कैपिटल यूज करोगे तो एरर आएगी। Okay, because it's a case sensitive language. तो फर्स्ट रूल आपको समझ में आया। द फर्स्ट रूल क्या बोलता है, first letter must be alphabet. ठीक, second, no space allowed, no space allowed in between the name of variable. मतलब यदि मान लो आप एक variable ऐसा डिक्लेयर करते हैं इंट रोल नंबर, ठीक है, अब ये बीच में आपने स्पेस दे दी तो दिस इज एन एरर, ये एरर है। और वो एरर पता है क्या देगा, वो एरर ये नहीं देगा कि आपने स्पेस लगाई, स्पेस आपने यूज की है, वो एरर देगा comma missing, you will get an error comma missing. उसके हिसाब से ये दोनों अलग-अलग variable है, और अगर आप दो अलग-अलग variable डिक्लेयर कर रहे हो तो बीच में कॉमा लगाना चाहिए, क्योंकि स्पेस तो उसके हिसाब से अलाउड है ही नहीं ना। <clears throat> बात समझ में आ रही है? क्योंकि वो बोलेगा स्पेस तो यहाँ अलाउड ही नहीं है, आपने स्पेस, आपने दो variable डिक्लेयर करें तो कॉमा लगाओ। ओके, तो ध्यान रखना किसी भी variable के नाम में स्पेस अलाउड नहीं है, no space allowed in between the name of variable. Got it? Second rule समझ में आया। थर्ड रूल क्या बोलता है, except underscore, except underscore, underscore का साइन समझते हैं आप? अरे जो नीचे लगता है ना अंडरस्कोर, एक होता है ये यार, ये होता है डैश, और ये जो नीचे लगता है इसको बोलते हैं अंडरस्कोर, राइट। तो except underscore no special character allowed in between the name of variable, no special character allowed.
ये थर्ड रूल है, except underscore no special character allowed. Underscore को छोड़ के आप किसी भी स्पेशल कैरेक्टर को variable के नाम में यूज नहीं कर सकते, और इसको भी अगर यूज करना है तो बीच में करना है, और ये स्पेशली दिया गया है स्पेस के लिए, ठीक है, कि अगर आप स्पेस अलाउड नहीं करना चाह रहे हैं then you should go for underscore. जैसे यदि मान लो अगर एक variable को मैं डिक्लेयर करता हूं something like this, int roll underscore number, तो दिस इज वैलिड, है ना। मैंने रोल नंबर के बीच में क्या लगा दिया, अंडरस्कोर, ताकि मुझे स्पेस भी दिख जाए और variable आपस में variable नेम कनेक्ट भी रहे। तो ये अंडरस्कोर अलाउड है, लेकिन इसके अलावा स्पेशल कैरेक्टर समझते हैं ना आप, मतलब यदि आप अपने कीबोर्ड को देखें तो जीरो से लेके नाइन तक जो कीज होती हैं उनको न्यूमेरिक की बोलते हैं, ए से लेके जेड जो की होती है इनको अल्फाबेटिकल कीज बोलते हैं, ठीक है। और इसके अलावा F one, F two, F three होता है, इसको फंक्शनल कीज बोलते हैं, ठीक। और इसके अलावा जो होते हैं ना, इसके अलावा होते हैं hash, at, at the rate, ठीक है, exclamation sign, dash, underscore, तो ये सब कहलाते हैं special character. This are called special character in C. तो इन सारे स्पेशल कैरेक्टर में जो स्पेशल कैरेक्टर अलाउड है वो अलाउड है केवल अंडरस्कोर। तो आप variable के नाम में अंडरस्कोर यूज कर सकते हैं, लेकिन वो भी बीच में, नॉट इन इनिशियल, स्टार्टिंग में यूज नहीं करना है, in between you can use this underscore. <clears throat> समझ में आई बात आपको? तो no special character allowed except underscore, ये तीसरा रूल है। समझ में आ रहा है आपको? तो जब भी variable हम डिक्लेयर करेंगे ना, ये रूल ध्यान रखने पड़ेंगे हमें। फोर्थ रूल क्या बोलता है? No keyword allowed as a variable name, no keyword allowed, ठीक है, नो कीवर्ड अलाउड। अब ये कीवर्ड क्या होते हैं? इन्हीं कीवर्ड्स को C में रिजर्व वर्ड भी, रिजर्व वर्ड भी बोलते हैं, ठीक है। This keyword is also known as reserve word. No keyword allowed in between the name, मतलब keyword will not be your identifier name. आपके आइडेंटिफायर का नाम कोई भी कीवर्ड्स नहीं हो सकते, ठीक है। अब कीवर्ड्स क्या होते हैं, रिजर्व वर्ड क्या होते हैं, तो आप देखना C में जब आप अभी हम Programming करेंगे तो आप नोटिस करना, जब मैं प्रैक्टिकल कराऊंगा, चाहे वो वीएस कोड में हम करें, चाहे हम टर्बो C प्लस प्लस में करें, ठीक, कुछ ऐसे वर्ड होंगे, मतलब कुछ ऐसे वर्ड जो C ने अपने पर्पस के लिए ऑलरेडी रिजर्व किए हुए हैं। मतलब C का ये कहना था जब मैं अपना डेवलपमेंट कर रहा था तो मुझे कुछ वर्ड की रिक्वायरमेंट थी, तो उन वर्ड्स को ऑलरेडी C ने अपने पर्पस के लिए यूज किया है, तो वो उन वर्ड्स को आपको आइडेंटिफायर का नाम नहीं रखने देगा, variables का नाम नहीं रखने देगा। जैसे रिजर्व वर्ड मतलब क्या समझो आप, है ना। रिजर्व वर्ड मतलब यदि मैं ऐसा लिखता हूं इंट इंट एफ, तो ये वैलिड है। आपको लगता है इंट एफ सारे रूल को फॉलो कर रहा है, फर्स्ट लेटर अल्फाबेट है, स्पेशल कैरेक्टर है ही नहीं, स्पेस है ही नहीं। इंट एफ यदि मैं लिखता हूँ एफ एल तो ये भी वैलिड है, एफ एल ओ तो ये भी वैलिड है, एफ एल ओ ए ये भी वैलिड है, लेकिन F L O A T ये एरर आ जाएगी। ये variable का नाम कभी भी फ्लोट नहीं हो सकता स्मॉल लेटर में, कैपिटल में तो आप, क्योंकि ये फ्लोट क्या है, इट्स अ data type. तो ये रिजर्व वर्ड है बच्चे, समझना, ये रिजर्व वर्ड है, ये C ने ऑलरेडी अपने पर्पस के लिए यूज किया हुआ है। तो ऐसे वर्ड जो C अपने पर्पस के लिए ऑलरेडी यूज करना है, इनको हम बोलते हैं these are reserve word. समझ में आ रहा है, ये रिजर्व वर्ड कहलाते हैं। तो ऐसे C में टोटल कितने कीवर्ड्स रिजर्व वर्ड हैं, 32। C is having 32 keywords. जब पाइथन पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा 33 है, जावा पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा 52 है। तो हर लैंग्वेज के अपने रिजर्व वर्ड्स होते हैं। तो C में ये जो 32 रिजर्व वर्ड है, ये कौन कौन से हैं, ठीक है, this reserve word, uh, may be, uh, for example int, float, char, void, double, signed, unsigned, if, else, while, for, do, break, continue, ठीक है, गो टू, ऐसे बहुत सारे रिजर्व वर्ड्स हैं। टोटल 32 रिजर्व वर्ड्स हैं और इन रिजर्व वर्ड को हम variable नेम के फॉर्म में यूज नहीं कर सकते। एक रूल और है, लेकिन अब वो अप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि अब जब सिस्टम की कैपेसिटीज बढ़ गई हैं तो ये रूल अप्लीकेबल नहीं है। अब, अब तो आप, अ, चेंज कर, मतलब अब ये रूल नहीं है, फिर भी मैं बता देता हूँ कि जब C इनिशियल मार्केट में आई थी तब का ये रूल था कि किसी भी variable के नाम की जो लेंथ है that is not more than 8 character. ये बोला जाता था variable name should not be more than 8 character, variable के नाम में 8 से ज़्यादा कैरेक्टर नहीं होने चाहिए। But nowadays this rule is invalid, right, क्योंकि अब आप variable के नाम कितनी भी लेंथ के रख सकते हैं, वो इनिशियल 8 कैरेक्टर कंसिडर करेगा पर एरर नहीं देगा। बट variable नेम आप कोशिश करें it is not more than 8 character, ये 8 कैरेक्टर से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, राइट। मतलब variable के नाम आप ऐसे रखें जो 8 कैरेक्टर में आ जाए। जैसे अगर मैं डिक्लेयर करता हूँ इंटीजर रोल नंबर, तो ये वैलिड है because it's contain 1 2 3 4 5 6 character, right. लेकिन अगर मैं लिखता हूँ इसी को शॉर्ट फॉर्म में लिख दूंगा आर एन ओ तो ज़्यादा बेटर है। तो कोशिश ये करें कि variable के नाम 8 कैरेक्टर में आ जाए। नो डाउट ये पाइथन जावा में ये सारे रूल चेंज हो जाएंगे, इवन C में भी नहीं है, लेकिन वो 8 कैरेक्टर ही कंसिडर करता है, एरर नहीं देगा अगर आप बड़ा भी नाम रख दोगे तो, बट वो Programming यूज करेगा इनिशियली 8 कैरेक्टर्स को। So this are the important 5 rules. ठीक, लेंथ लिख देता हूं इसको भी, length is max 8 character long, ठीक है। तो always remember this 8 rules when you declare the variable. जब भी आप किसी variable को डिक्लेयर करें C में, या ये तो चलो अभी हम variable के लिए बात कर रहे हैं, बट फ्यूचर में जब आप इसी को यूज करके डिक्लेयर करोगे, स्ट्रक्चर का नाम या फंक्शन का नाम या, अ, अरे का नाम या यूनियन, जो भी नाम, मतलब जिस नाम को हम डिक्लेयर करेंगे, जिस नाम से हम Programming में मेमोरी एलोकेशन करेंगे, वो नाम आइडेंटिफायर कहलाते हैं और ये आइडेंटिफायर के रूल्स हैं।
और अभी जो कि हमारा टॉपिक variable चल रहा है, इसीलिए मैंने identifiers आपको इसी टॉपिक में बता दिए हैं, ठीक है। तो ये समझ में है rules for declaring an identifier, what is the rules, clear है? I hope you guys can understand this कि what is the rules for declaring an identifier. Okay, अब चूंकि अपन अभी थोड़े से टॉपिक से, रेगुलर टॉपिक से अपन थोड़ा साइड में आए हैं, तो एक और टॉपिक को पढ़ते हुए फिर अपन अपने ट्रैक पे वापस आते हैं। हालांकि ये भी बहुत सिंपल छोटा सा कॉन्सेप्ट है, केवल आपको समझना है। देखो अब क्या होता है, <clears throat> C में एक कॉन्सेप्ट होता है, इसको बोलते हैं कमेंट्स। कमेंट्स, ठीक है। अब कमेंट्स का मतलब क्या है, इसको मल्टीपल तरीके से आप समझना कि सपोज अगर मैं एक program लिख रहा हूं, ठीक है, अगर मान लो मैंने कंप्यूटर पे एक program टाइप किया, तो उस program में आपने जो लिखा है वो कमांड है। ये समझना, whatever you write in the program there is a command. C के हिसाब से वो कमांड है, मतलब मल्टीपल तरीके से मैं आपको ये कॉन्सेप्ट समझाता हूं, ठीक। अब सपोज अगर मान लो आपने कमांड लिखी है, जैसे ये मैंने C का program लिखा वॉइड मेन, ठीक है, जो भी लिखा कोड, अभी अपन बाद में बात करेंगे कि कोड में क्या लिखना है, अभी इंपॉर्टेंट ये नहीं है। अब मैं चाहता हूं कि जब इस program को मैं, मतलब ऐसे आप मल्टीपल program अपने सिस्टम पे बनाओगे तो क्या होता है, ये मान लो आपने हेडर फाइल को इंक्लूड किया है, तो हम क्या चाहते हैं कि जब इस program को मैं बनाऊं तो उसके पहले यहां पर मैं नाम दे दूं। जैसे अपन कॉपी में लिखते हैं ना, कॉपी में अपन हेडिंग लिख देते हैं कि ये किस चीज़ का program है। जैसे अगर मान लो ये program मैं बना रहा हूँ एडिशन ऑफ टू नंबर का, तो मैं चाहता हूँ ऊपर एक हेडिंग आ जाए, addition, addition of two number, addition of two number. मतलब जो कॉन्सेप्ट मैं आपको बता रहा हूं वो क्या है, कमेंट्स। किसी में कमेंट्स क्या होते हैं, what is the comments, right. और कमेंट्स को कितने अलग-अलग तरीके से हम Programming में यूज करते हैं, मतलब what are the different uses of comments, comments के अलग-अलग यूज क्या हैं, ठीक। तो यदि मान लो मैं यहां पर इसको लिखता हूं एडिशन ऑफ टू नंबर, अब जैसे ये कमांड है, ये कमांड है, ये कमांड है, अगर मैंने यहां पर लिखा suppose int a comma b तो ये भी कमांड है, मैं यहां पर लिखूंगा प्रिंटफ तो ये भी कमांड है, तो C इनको सबको तो जानता है, लेकिन वो तो पहली लाइन पे एरर दे देगा ना, क्योंकि उसके हिसाब से वो इसको भी कमांड कंसिडर करेगा। अरे समझ में आई बात, वो तो उसको भी कमांड कंसिडर करेगा और एरर दे देगा कि स्टेटमेंट जो लिखी हुई है दिस इज एन एरर। तो एक एज पर C ये तो एरर है ना, क्योंकि वो कोई कमांड थोड़ी है जो आपने लिखा है एडिशन ऑफ टू नंबर। अरे बात समझ में आ रही है? तो मैं ये चाहता हूं कि जब भी C में आपको ऐसी कमांड लिखनी है, ठीक है, मतलब जब आप C में ये चाहते हैं कि मैंने एक स्टेटमेंट लिखा है but C is not consider it as a command, कि जब program का कंपाइलेशन हो तो इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को कंपाइलर एग्जीक्यूट ना करे क्योंकि वो कमांड है ही नहीं। तो उस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को जिसको आप कंपाइलेशन के टाइम पे एग्जीक्यूट नहीं करना चाहते हैं, स्टेटमेंट ध्यान से सुनना, क्योंकि जब आप program कंपाइल करोगे तो program तो हर स्टेटमेंट को कंपाइल करेगा, और अगर आप ये चाहते हैं कि मुझे इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को कंपाइल नहीं करना है, ओके, तो यहाँ पर हम यूज करते हैं कमेंट्स को। तो C में दो टाइप के कमेंट्स होते हैं, एक होता है ये डबल स्लैश, ठीक है, ये बैक स्लैश है, फ्रंट स्लैश नहीं, इसको बोलते हैं single line comment, this is called single line comment, ठीक। और दूसरा होता है स्लैश स्टार और स्टार स्लैश, इसको बोलते हैं multi line comment, this is called multi line comment. तो दो टाइप के कमेंट्स हम Programming में यूज करते हैं, one is single line and second is multi line. अब क्या मतलब हुआ इसका, देखो आप, यदि मैंने इस स्टेटमेंट के आगे डबल स्लैश लगा दिया तो आप देखना जब इसको सिस्टम पे हम टाइप करेंगे ना तो ये अलग ही आपको हाईलाइटेड दिख जाएगा। तो इसका मतलब है now this is the comment code, ये कमेंटेड कोड है, मतलब compiler will not going to execute this code at the time of compilation. तो जब एक सिंगल लाइन को कमेंट करना है then we have a comment for single line. लेकिन अगर मान लो अगर आपने अपने program में मल्टीपल लाइंस लिखी हैं, जैसे कई बार क्या होता है जब आप कोई कोड लिख रहे हैं तो कई बार टेस्टिंग के लिए हमें किसी पर्टिकुलर कोड को एग्जीक्यूशन से हाइड करना होता है। जैसे मान लो मैंने एक कोड लिखा int a comma b comma c, ये मैंने कोड लिखा है, ठीक है, समझना ध्यान से। अब ये मैंने कोड लिखा, लेकिन मैं चाहता हूं कि बस मुझे अभी पर्टिकुलर किसी program में ये चार पांच लाइन एग्जीक्यूट नहीं करना है, मतलब मुझे उसको हटाना भी नहीं है। अरे कई बार क्या होता है, आप ट्रायल करते हैं जब program, तो आप चाहते हैं यार ये लाइन मुझे अभी एग्जीक्यूट नहीं करना है, इसको कंपाइलर इसको एग्जीक्यूट ना करे, तो फिर आप क्या करो, इस लाइन में लिख दो स्टार स्लैश स्टार, सॉरी मतलब आपको क्या करना है, यदि आपको लिखना है तो just write down slash star और इसके बीच में ये लाइन लिख दो यानी स्टार स्लैश। तो ये जो लाइन है इसके ऊपर और इसके नीचे की हर लाइन अब एग्जीक्यूट होगी, लेकिन ये पांच छह लाइन अब आपका कंपाइलर स्किप करके आगे बढ़ जाएगा। तो ये जो है मतलब अब इसमें एरर है नहीं है वॉट एवर, कंपाइलर को कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि वो इस लाइन को एग्जीक्यूट कर ही नहीं रहा है। तो ये कहलाता है comments, this are called comments in the program. तो हमेशा मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि बस जब भी कोई program आप बनाएं तो हमेशा ऊपर कमेंट करके उस program का नाम जरूर दे दें आप। ये बहुत अच्छी प्रैक्टिस होती है नेमिंग कन्वेंशन के फॉर्म, फॉर्म से। इवन मैं हमेशा कंपनी तो ये सजेस्ट करती है कि आप हर लाइन में कमेंट करें, लेकिन एक नॉर्मल Programming में यह पॉसिबल नहीं है, ठीक है। जैसे मान लो आपने लिखा है int a comma b comma c, तो आप यहाँ पे बाकायदा कमेंट करके लिख दीजिए कि why you declare this variable, कि this variable is declare for getting the value of a, getting two values, है ना। ये कमेंट करके लिखना चाहिए, declare this variable, declare this for read two values, ठीक है। ये तो ये आपने अगर लिखा है ए बी, तो आपने बता दिया कि why you declare this variable. तो क्या होता है जब कोई अननोन पर्सन आपके program को पढ़ता है तो उसको समझ में आ जाता है कि ये लाइंस क्यों लिखी गई हैं।
<clears throat> बात समझ में आ रही है आपको? तो ये कहलाते हैं comment, single line comment, multi line comment क्या होते हैं। तो I hope you guys can understand कि ये बीच में मैंने टॉपिक क्यों लेके आया, क्योंकि क्या होगा अभी हम जब आगे कोडिंग लिखेंगे तो मल्टीपल टाइम में कहीं कमेंट्स को यूज करूंगा, और अब मैं जब variable को डिक्लेयर करूंगा तो मुझे क्लियर है कि मैं आपको रूल बता चुका हूं कि मैंने underscore लगाया है, मैं और किसी variable कैरेक्टर को नहीं लगा सकता। First letter must be alphabet, no space allowed in between the name of variable, maximum length is only 8 character long, except underscore no special character allowed, no reserve word allowed as a variable name. तो ये हमने रूल्स पढ़े हैं डिक्लेयरिंग फॉर variables, और ये समझा कि कमेंट्स का मतलब क्या होता है। तो I hope you guys can enjoy this lecture, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ इसको शेयर करिए मैक्सिमम फ्रेंड्स तक, शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye.